प्राइज इस्टिवलाइजेशन फांड अगे इसे एक स्टोरी के फाम में समझते हैं एक वार 2014 से 2015 में सरकार ने प्राइज इस्टिवलाइजेशन फांड इस्किम लांज के ताकि पलसेश, ओनियन और पोटेटो जैसे कुमुनिटिज के दामों को स्टेवल रखा जा सके इस स्किम का में मकसद था कि जब इन चीजों के दाम ज़्यादा बढ़ने लगे तो सरकार इस्टेजिटिक बफर बनाए और दामों को कंट्रोल में रखे इस स्किम के तहट ये कुमुनिटि सीधा फार्मर या उनके गुरूप से ख़ड़ी जाएगी या तो उनके फार्मगेट पर या मंडली में बाज में ये सामान कंजुमर को कम दाम पर बेच दिया जाएगा ताकि लोगों को महंगाई का सामना ना करना पड़े प्राइज इस्टिबलाइजिशन फंड इस्किम में इस्टेट गोवर्मेंट यूटी और सेंटरल एजेंसी को इंट्रेस्ट फ्ली लाउं दिये जाते हैं जिससे ये कुमुनिटि खरिदने और डिस्टिबूट करने में मदद में दिये ये इस्किम डिपार्टमेंट और कंजूमर रिफियर के अंडर आती है जो मिनिस्ट्री और कंजूमर रिफियर फूड एंड पब्लिक इस्टिबिशन का एक हिस्सा है इस इस्किम ने ना सिर्फ किसानों को फाइदा मिलता है जो समान को सीधे बेश सकते हैं कि आम जन्दा को भी सस्ते समान मिलता है जब बजाड में दाम बढ़ने लगते हैं